Hi everyone, welcome to my new video. So today I'm going to share with you this new eye makeup look. I hope आप सबको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो वीडियो पे अगर आप नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर हिट करना ताकि मैं जैसे ही न्यू वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आप सबको मिल जाए। सो गाइज़ ये बहुत ही ईजी पीजी लुक है। I hope आप सबको बहुत ही ईजिली समझ आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो मैंने अपनी ब्राउज़ वगैरह सब कुछ फिलअप कर ली थी, तो अभी मैं अपनी इस आई शेडो पैलेट से ये लाइटिश स्किन कलर का ये एक आई शेडो है, इसको मैं अप्लाई कर रही हूँ अपनी क्रीज लाइन पे। और कोई भी आपको ब्लेंडिंग ब्रश लेना है अच्छा सा फ्लफ़ी, उससे आपको बैक एंड फोर्थ में अच्छे से मर्ज करना है, इस शेडो को ब्लेंड करना है। और एकदम लाइटर शेडो ही हमें फ़र्स्ट अप्लाई करना होता है और eye makeup से पहले, तो इसलिए मैंने यहाँ पे सबसे लाइट शेड से शुरुआत करी है। तो ये स्किन कलर का अगर आपके पास कोई सी भी आई शेडो पैलेट हो आप ले सकते हो। तो उसे इस तरीके से बैक एंड फोर्थ में सर्कुलर मोशन में ब्लेंड आउट करना है। ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए तभी eye makeup अच्छा होगा हमारा। उसके बाद मैंने ये डार्क ब्राउनिश कलर लिया है, इसको मैंने अपनी स्किन वाले टोन के कलर के नीचे थोड़ा सा अप्लाई किया है, तो उसको भी मैं बैक एंड फोर्थ में अप्लाई कर रही हूँ, थोड़ा सा राउंड शेप में। और ब्रश मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया है, आप देख सकते हो, थोड़ा सा राउंड और फ्लफ़ी ब्रश है ये। तो इस तरीके से आपको ब्लेंडिंग करते रहना है जब तक ये अच्छे से मर्ज ना हो जाए। उसके बाद मैंने एकदम क्लीन ब्रश लिया है, उसे वो छोटा सा फ्लफ़ी ब्लेंडिंग ब्रश है ये, और इसको मैं इसके एजेस को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ ताकि जो भी हार्शनेस है इसकी एजेस अच्छे से क्लीन आउट हो जाए। ऊपर की तरफ आप देख सकते हो इस तरीके से आपको ब्लेंड आउट करना है। कोई भी ब्रश आप ले लीजिएगा छोटा सा, और वो साफ़ होना चाहिए ताकि हमारा एक्स्ट्रा जो प्रोडक्ट है वो हट जाए और अच्छे से ब्लेंडिंग हो जाए हर जगह। उसको उसके बाद मैंने अब यहाँ पे अलग ब्रश लिया है, लाइक फ़र्स्ट वाला ही ब्रश लिया है, उससे मैं एक बार और बैक एंड फोर्थ में मैंने अच्छे से ब्लेंड कर दिया। नेक्स्ट है हमारी कट क्रीज की बारी। तो कट क्रीज के लिए मैंने एक फ्लैट ब्रश लिया है, उस पर कंसीलर लगा के मैं इस तरीके से लिड को कट क्रीज बना रही हूँ लिड पे। तो यहाँ पे आपको लगाना है, ऊपर की तरफ थोड़ा देखना आपको, अगर आपका कंसीलर जहाँ पे भी टच हो जाए ना ऊपर देखते हुए, तो वहीं से आपको कट क्रीज ड्रॉ करनी है। मुझे आइडिया हो जाता है मुझे कैसे कट क्रीज करनी है, तो इसलिए मैं कर लेती हूँ बिना वो ट्रिक किए। तो अगर आप बिगनर हो तो आप पहली बार करो तो आपको वो वाली ट्रिक बहुत ज़्यादा काम आएगी। आप मेरी और मेकअप वीडियो देखना, तो वहाँ पे मैं ये ऐसे वाले ट्रिक ज़रूर अप्लाई करती हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे अच्छे से ब्लेंड कर दिया अगेन अपनी कट क्रीज के साथ एक और शेडो को, जो कि डार्क मरून कलर है। उसके बाद मैं अपने शिमर शेडो अप्लाई कर रही हूँ कट क्रीज के ऊपर। तो शिमर शेडो आप कोई सा भी ले सकते हो, मैंने यहाँ पे गोल्डन लिया है। गोल्डन की जगह आप कोई सा भी कलर चूज़ कर सकते हो अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे फ्लैट ब्रश पे मैंने शिमर शेड लिया है और उसे मैं अच्छे से यहाँ पे अप्लाई कर दिया कट क्रीज के ऊपर। उसके बाद मैंने अगेन मरून शेडो लिया है, थोड़ा सा डार्क ब्राउनिश कलर कह सकते हैं, उसे मैंने अच्छे से दोनों शेड्स को मिक्स कर दिया।
अब आ रही है लिक्विड लाइनर की तो वाइट लाइनर ये बेला वॉस्टे का। तो इसका मैं आपको शो करवाना भूल गई तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी तो आप चेकआउट करना ज़रूर। ये प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है। सारी मेकअप में जो जान आई है वो इसी इसी की वजह से आई थी। तो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लाइनर अप्लाई कर दिया। तो लाइनर मैं यहाँ पे विंग ड्रॉ कर रही हूँ। पहले मैंने पेन लाइनर से अप्लाई किया है मोटा मोटा लाइनर। उसके बाद मैंने विंग बनाया है इस छोटे से ब्रश के साथ। तो बहुत ही ईजिली विंग बन गया। उसके बाद मैं क्लीन आउट कर रही हूँ फ्लैट ब्रश से, जो कि मैं कंसील उसके बाद मैंने एक अपना ब्लेंडिंग पफ लिया है, उससे मैंने अच्छे से वो कंसीलर को ब्लेंड कर दिया। अब मैं यहाँ पे काजल अप्लाई कर रही हूँ। काजल आप कोई सा भी अप्लाई कर सकते हो नॉर्मल। उसके बाद मैंने अपने लोअर लैश में वही शेडो अप्लाई किए हैं जो कि मैंने अपर लैश में अप्लाई किए थे। यानी कि एकदम डार्क मरून और स्किन टोन कलर को दोनों को मिक्स करके ब्लैक शेडो के साथ मिक्स कर दिया है। तो मेरी लोअर लैश अच्छे से ब्लेंड हो चुकी है। मैं यहाँ पे मस्कारा लगा रही हूँ और मैं आपको बता दूँ, मैंने काजल बहुत ज़्यादा नहीं लगाया क्योंकि मेरी आईज़ थोड़ी सेंसिटिव है। काजल मुझे सूट नहीं करता है, वाटरी आइज़ हो जाती है मेरी, इसलिए मैंने कम कम लगाया था। उसके बाद मैंने ये जो मस्कारा अप्लाई कर दिया है और लोअर लैश में आपको ज़रूर मस्कारा अप्लाई करना है। अब मैंने यहाँ पे फ्लैट ब्रश से मैंने अपना हाइलाइटर लिया है और मैं अपनी ब्राउ बोन को इनर कॉर्नर को अच्छे से हाईलाइट कर दिया। अब बारी है फेस में हाईलाइट करने की तो फेस को अपने चीक बोन्स को अच्छे से हाईलाइट करना है आपको। अपना कोई सा भी हाईलाइटर ले लीजिएगा, मेरा ये मास्टर क्रोम का हाईलाइटर था। अब मैंने अपनी लैशेस अप्लाई कर दी हैं तो आप देख सकते हो ये फेक लैशेस और मेरी नेचुरल लैशेस एकदम नेचुरल लुक दे रही हैं। मेरा eye makeup बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इस, इससे हैवी लुक नहीं आ रहा क्योंकि काफ़ी लैशेज़ होती हैं, बहुत ज़्यादा हैवी लुक कर देती हैं आइज़ पे, तो वो चीज़ आपकी आँखों को दुखा देती है। तो मैंने इसलिए एकदम हल्की सी लैशेज़ से ही अप्लाई करी है। तो I hope आप सबको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कैसी लगी वीडियो। सो अब मैं मिलती हूँ आप सबको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.